टू सिविलGyan, आप सभी का सिविलGyan में स्वागत है। दोस्तों आज हम reasoning के प्रैक्टिस सेट करेंगे DDA JE से रिलेटेड, क्योंकि मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी उसमें थोड़ा इजी लेवल क्वेश्चन था, तो मैं इस बार थोड़ा मॉडरेट लेवल क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो थोड़ा इजी से थोड़ा ऊपर है, मतलब जिसको हम लोग मॉडरेट लेवल कह सकते हैं, जो कि आपके बिल्कुल DDA JE के जिस प्रकार से प्रीवियस में क्वेश्चन में आए थे उसी तरीके से मैं इसको डिज़ाइन किया हूँ और सेम वही पैटर्न पे मैं इसको लेकर आया हूँ। आप लोग अच्छे से इसको देखिएगा और लोगों के पास इसको शेयर भी करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपका है, पहला क्वेश्चन कोई कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, आपको इसको आंसर देना है। <clears throat> लिखा है ड्यूरेशन को लिखा जाता है V E B S J U O P लिखा जाता है, तो उसी भाषा में फोरकास्ट को किस प्रकार लिखा जाएगा आपको बताना है कि किस प्रकार लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कि जनरली देखो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे और ये समझेंगे कि किस तरीके से हमको क्वेश्चन को करना होता है, किस तरीके से हमको जो है अपने क्वेश्चन को करना होगा और किसको किस आधार पे किस बेस पे क्वेश्चन बनेंगे। जैसे कि नॉर्मली होता क्या है कि जैसे मतलब कोई क्वेश्चन आया तो हम लोग हम इस तरह करते हैं कि मतलब D U R A T I O N, ठीक है, ये आपका ड्यूरेशन हो गया। अब ड्यूरेशन को क्या लिखा गया है, V E B S J U O P लिखा गया है, ठीक। तो सबसे पहले आपको कोडिंग डिकोडिंग करने के लिए आपको अक्षरों की नंबरिंग आनी चाहिए कि आपका कौन सा अल्फ़ाबेट किस नंबर पे आया। जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें डी की, तो आपका फोर पे आता है, यू आपका इक्कीस पे आता है, आर आपका अट्ठारह पे आता है, ए आपका एक पे आता है, ठीक है, टी आपका ट्वेंटी पे आता है, और आपका आई यहाँ पे है तो नाइन हो जाता है, ओ का आपका कितना होता है तो फिफ्टीन होता है, एन का कितना होता है आपका चौदह होता है। सेम ऐसे ही अगर वी का देखें तो यहाँ बाईस, ई का फाइव, बी का टू, एस का नाइनटीन, जे का आपका टेन, यू का इक्कीस, ओ का आपका कितना होता है पंद्रह और पी का आपका कितना होता है सोलह होता है। जनरली जो क्वेश्चन आपके बनते हैं वो इस तरह के होते हैं कि पहले का संबंध किससे होता है, पहले से होता है। जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें तो आप लोग क्या देखेंगे, डी का संबंध किससे देखेंगे, वी से देखेंगे, यू का संबंध किससे ई से देखेंगे, आर का संबंध किससे देखेंगे, बी से देखेंगे, ए का एस से। लेकिन क्या यहाँ पे कुछ ऐसा बन रहा है, यहाँ चार है, यहाँ बाईस है, इक्कीस है, पाँच है, अट्ठारह है, बी हो दो हो रहा है, तो इस तरीके से कोई आपका सिस्टम नहीं बन रहा है। तो आपको करना क्या होगा, आपको करना क्या होगा, अब इसमें करना क्या होगा, आपको कुछ इस तरीके से देखना होगा, यहाँ देखना होगा कि यहाँ पे आखिर हो क्या रहा है। तो यहाँ पे आप देखो जब भी आपका पहले का संबंध पहले से ना बने तो आप देखिए कि पहले का संबंध किससे, लास्ट से तो बन रहा है, डी का पी हो रहा है, एन का भी हो रहा है, तो यहाँ भी कोई सिस्टम नहीं बन रहा है। जब ये भी ना बने तो फिर देखिए कि एक दूसरे को अल्टरनेट करके दो दो का पेयर बना करके, यहाँ देखिए डी यू देखिए, यू का वी हो रहा है, डी का ई हो रहा है, मतलब इक्कीस से बाईस एक बढ़ रहा है, चार का पाँच हो रहा है, ए का बी हो रहा है, आर का एस हो रहा है, आई का जे हो रहा है, टी का यू हो रहा है, एन का ओ हो रहा है, ओ का पी हो रहा है। मतलब एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को मतलब इस तरीके से आपका जो बना हुआ है, तो इसी सिस्टम को हमको फोरकास्ट में लगाना होगा। मतलब एक दूसरे का पेयर का एक दूसरे का व्युत्क्रम बन रहा है। मतलब देखो नंबर यहाँ इक्कीस, यहाँ बाईस, यहाँ चार, यहाँ पाँच, सब ऐसे बन रहा है। तो आपको अब पता चल गया है कि यहाँ पे आखिर हो क्या रहा है। तो आपको करना क्या होगा, आपको करना क्या होगा, इस फोरकास्ट को आपको लिखना होगा यहाँ पे फोरकास्ट को ऐसे F O R E C A S T, ठीक है। और यहाँ पे एक्स सिक्स, ओ आपका पंद्रह पे, आर आपका अट्ठारह पे, ई आपका फाइव पे, सी आपका थ्री पे, ए आपका वन पे, एस आपका उन्नीस पे, टी आपका बीस पे। तो ओ का हो जाएगा पंद्रह एक सोलह, सोलह मतलब क्या हो जाएगा आपका पी हो जाएगा। देखो पी किसमें किसमें आ रहा है, सब में पी आ रहा है। अगला और देखना पड़ेगा, एफ का फिक्स का सिक्स हो जाता है, सेवन जी सेवन आता है, यहाँ पे सेवन आएगा, एफ के बाद सिक्स बाद सेवन, यहाँ जी आएगा, सब में पी जी पी जी आ रहा है, ठीक है। चलो देखो अब देखो करना भी सब पूरा नहीं होता क्वेश्चन, सबको नहीं पता लगा, आप पैटर्न जान के सब लगाते चले, नहीं सब लगाना भी नहीं है। आप देख रहे हैं पी जी यहाँ भी आ रहा है, पी जी यहाँ भी आ रहा है, पी जी यहाँ भी, पी जी सब कहीं आ रहा है। तो अब करना क्या है, लास्ट के देखो यहाँ पे टी यू आ रहा है, यहाँ टी यू, यहाँ टी बी, यहाँ तो लास्ट के दो शब्द देख लेते हैं कि लास्ट के दो शब्द में क्या रिलेशन हो रहा है। देखो टी बीस पे है तो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस का क्या होता है यू होता है, एस का उन्नीस होता है, उन्नीस का होता है बीस आपका, तो बीस का क्या होता है आपका टी होता है। तो लास्ट में यू आएगा और टी आएगा। देखो किस वाले में यू और टी आ रहा है, तो यहाँ पे तो टी यू आर, लेकिन जो पहले यू आना चाहिए, तो ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये नहीं होगा। अब बचा कौन सा ऑप्शन नंबर डी ही बचा यहाँ पे। देखो पी जी शुरुआत में और लास्ट में आपका यू टी। अब आप पूरा करने की कोई जरूरत नहीं है, अगर पूरा आप करोगे तब भी यही आपका आएगा। देखो ई है तो ई का क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा, आर है तो एस होगा, तो पी जी एफ एस और ए है तो बी और सी है तो आपका डी। तो देखो ये आपका तो आ, आ जाएगा चार ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार जो है आपका ये कोडिंग डिकोडिंग का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका है जो कि सीरीज का क्वेश्चन है। सीरीज का क्वेश्चन कैसे करते हैं, सबसे पहले सीरीज में हम लोग गैप देखते हैं। अगर गैप धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है तो हो सकता है ऐड हो रहा हो, अगर थोड़ा और तेज़ी से हो रहा था मल्टीप्लाई हो सकता है, अगर ज़्यादा हो रहा है स्क्वायर का चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे गैप किस तरीके से बढ़ रहा है। पहले क्या हुआ दो, फिर दस, फिर आपका बयालीस, फिर आपका एक सौ सत्तर, फिर आपका छः सौ बयासी। अगर हम यहाँ देखें तो गैप बहुत ज़्यादा है, यहाँ देखो तो भी गैप, यहाँ देखो तो अब यहाँ से हम एक पता लगा सकते हैं कि आखिर क्या इस तरह हो रहा होगा। तो हम लोग लगाते हैं पता इसमें कि क्या आखिर हो रहा है। देखो अगर दो गुणे क्या करो चार, दो गुणे चार करो और प्लस दो जोड़ दो, कितना आ जाएगा, दो चौको आठ दो दस। इस सब का दो इसमें हो रहा है, दस गुणे चार प्लस दो करो, दस चौक चालीस दो बयालीस हो रहा है। इस प्रकार बयालीस गुणे चार करो तो हो जाएगा एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ प्लस दो कितना हो जाएगा एक सौ सत्तर। मतलब यही पैटर्न फॉलो हो रहा है, एक सौ सत्तर गुणे चार प्लस उसमें दो जोड़ो एक सौ छः सौ बयासी। तो सेम यही पैटर्न आपको फॉलो करना होगा। तो आपको क्या करना होगा, छः सौ बयासी गुणे चार करना होगा। क्या करना होगा, छः सौ बयासी गुणे चार करना होगा, उसमें दो ऐड करना होगा, चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस के दो हासिल तीन, चार छः चौबीस, तीन सत्ताईस, सत्ताईस सौ अट्ठाईस में दो आप जोड़ दो कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ तीस हो जाएगा। तो ये आपका बेस होता है। यहाँ हमने जोड़ क्यों नहीं देखा, हमने देखा कि यहाँ पे गैप ज़्यादा बढ़ रहा है। जब गैप ज़्यादा बढ़ रहा होता है तो आपको हो सकता है मल्टीप्लाई हो रहा होता है। हमने देखा मल्टीप्लाई करके मतलब गुणा हो रहा है, मल्टीप्लाई। देखो इसमें आधार क्या होता है, सबसे पहले आप लोग देखिए, अगर थोड़ा धीरे धीरे इंक्रीज करता है तो हो सकता है मतलब ऐड हो रहा होगा, ऐड होगा, हो सकता है सब्ट्रैक्ट भी हो रहा है, मल्टीप्लाई हो सकता है, डिवाइड हो सकता है। अब मल्टीप्लाई के साथ भी ऐड हो सकता है, मल्टीप्लाई के साथ में गुणा भी हो सकता है, मल्टीप्लाई के साथ में आपका भाग भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। हो सकता है स्क्वायर एंड क्यूब रूट भी हो रहा हो। तो इन सभी पैटर्न को आपको देखना होगा कि क्या इसमें फॉलो कर रहा है। अगर गैप से नहीं बन रहा है तो आगे बढ़ो सब्ट्रैक्ट करके, अगर उससे नहीं बना गुणा करके, उससे नहीं बना भाग करके देखो। तो आपको हर एक पैटर्न मालूम करना होगा एग्जाम में क्वेश्चन क्यों नहीं बनता है। जैसे कि मुझसे कई लोग भाई लोग कहते हैं भाई मेरी इंक्रीज स्पीड नहीं हो रही। भाई देखो स्पीड कब इंक्रीज होगी, जब आप एक ही क्वेश्चन को कई तरीके से सोच पाओगे। अगर इस पैटर्न पे नहीं बन रहा है तो इस पैटर्न पे बनेगा। आप चार पांच पैटर्न लगा के देखो, अगर बन जाएगा तो बन जाएगा, उसी में से बन जाएगा, हंड्रेड परसेंट उसी में से बन जाएगा। अगर नहीं बनेगा छोड़ दो उसको भाई, उस पर टाइम मत दो एक क्वेश्चन के ऊपर। हो सकता है अगला क्वेश्चन आसान हो, आप उसको करके चले जाओ आगे। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। और पढ़ने मतलब जो है करने से ज़्यादा समझना भी ज़रूरी है कि आखिर इसमें हो क्या रहा है, किस तरीके से हम क्वेश्चन को किए हैं। तो यहाँ आपने देखा गुणा के साथ क्या हो रहा है, डिवाइड भी आपका हो रहा है, मतलब ऐड भी आपका हो रहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सत्ताईस सौ कितना आंसर आया, सत्ताईस सौ आया है, सत्ताईस सौ तीस, सत्ताईस सौ तीस आया विकल्प में। विकल्प सत्ताईस सौ तीस कौन सा, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थ्री आपका है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है डायरेक्शन का, ये तो सबको आता ही होगा, लेकिन देख लेते हैं इस क्वेश्चन में क्या है कुछ डायरेक्शन में। डायरेक्शन का क्वेश्चन अगर आपको करना है सिंपल, बस आपको दिमाग ये रखना है कि एकदम स्थिर दिमाग से करना है, बस आपको डायरेक्शन पता होनी चाहिए। जैसे मान लो अगर आप न्यू कमर हैं, मतलब अभी अपनी जर्नी स्टार्ट की हो तैयारी करने के लिए, तो आपको बता देते हैं ये आपकी क्या होती है, उत्तर होती है। बाकी हमारे जो भाई लोग तैयारी कर चुके हैं reasoning पार्ट से, वो जानते होंगे आपका दक्षिण होता है, ये आपका पूरब होता है, ये आपका क्या होता है, पश्चिम होता है। इस साइड में पश्चिम, इधर पूरब, इधर उत्तर, उधर दक्षिण। अब जैसे जैसे क्वेश्चन कहे वैसे वैसे चल दो, कुछ नहीं कर। जैसे क्वेश्चन क्वेश्चन कह रहा है कि एक आदमी दक्षिण दिशा में चलता है, ठीक है भाई दक्षिण दिशा में चलता है, ठीक है, कितना किलोमीटर, एक किलोमीटर चलता है, चलो भाई एक किलोमीटर हमने इसको चला दिया दक्षिण दिशा में। कह रहा है एक किलोमीटर चलने के बाद वो अपने बाईं, वो अपने दाईं ओर मुड़ता है, दाईं ओर 45 डिग्री से मुड़ता है। अब इधर की ओर आ रहा है तो इधर इसका क्या होगा, इधर बायां होगा, इधर आपका क्या होगा, दायां होगा। तो दाईं ओर मुड़ना मतलब इधर की ओर मुड़ेगा, जब इधर की ओर मुड़ेगा वो, जब वो बंदा इधर की ओर मुड़ेगा तो 45 डिग्री पे मुड़ रहा है, 45 डिग्री पे, 45, 45 डिग्री पे, तो 45 डिग्री देखो ये तो, ये तो हो गया 90, 45, 45 आपका क्या होगा, 45 का ये होगा, ये आपका क्या होगा, 45 होगा। तो इस 45 डिग्री पे अगर मुड़ रहा है ये, तो यहाँ से देखो 45 डिग्री पे मुड़ेगा और कितना चलेगा, 2 किलोमीटर चलता है। तो ये लाइन कितनी चलती है, 2 किलोमीटर आपका चलता है इस डिग्री पे, क्योंकि अगर इधर को चलेगा ना तो 90 हो जाएगा, इधर से चलेगा 45 होगा। वह फिर से अपनी दाईं ओर मुड़ता है। अब देखो यहाँ चल रहा था इस पर इस पर चल रहा था दाईं ओर मुड़ता, अगर इधर की ओर जा रहा है तो इधर बायां होगा, इधर दायां होगा, तो दायां से इधर इधर दायां उसका होगा, इधर क्या होगा उसका दायां होगा, ये आपका क्या होगा दायां होगा, इधर आपका क्या होगा बायां होगा। अगर इधर की ओर आप जा रहे हो दाएं इधर होगा, तो फिर से अपने दाईं ओर मुड़ता है और उतनी ही दूरी चलता है जितना यहाँ चला था, तो दो किलोमीटर यहाँ भी चलता है। अब ज्ञात कीजिए किस दिशा में जा रहा है, तो आपको बताना है ये दिशा कौन सी है, ये आपको दिशा ही बतानी है। तो दिशा आपकी कौन सी है, देखो यहाँ पे दिशा चेक करो, कैसे चेक करोगे दिशा अपनी, तो यहाँ जहाँ पे चेक करनी है, यहाँ पे इसने यहाँ से स्टार्ट किया था यात्रा, तो यहाँ से इसको ऐसे देखोगे तो ये यहाँ पे इस तरह बनेगा, तो यहाँ पे क्या बन रहा है आपका उत्तर, ये आपका क्या बन रहा है पूरब, तो इस दिशा में जा रहा है ना, तो कौन सी दिशा आ रही है बीच में, उत्तर और पूरब आ रही है, तो उत्तर पूरब कहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तर पूर्व आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये आपको इस समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन आपका है जो कि एनालॉजी का क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन बहुत ही मतलब आसान तरीके से होते हैं क्योंकि ये जनरल बेसिक इसको हम लोग कहते हैं जी के जी एस वाली reasoning कह सकते हैं। जैसे इसमें क्वेश्चन देखो क्या है कि आपका है मानव का संबंध क्या फेफड़े, तो मनुष्य जो श्वास लेता है वो फेफड़ों की क्रिया के द्वारा होता है, और मछली किससे सांस लेती है अपने, तो गलफड़े सांस लेती है। ऑप्शन नंबर ए हो क्या हो जाएगा इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या था क्वेश्चन में, कुछ दम नहीं था क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या था, अगला क्वेश्चन थोड़ा भाई अच्छा क्वेश्चन है, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को थोड़ा, अब भाई इसको आता है कोई बात ही नहीं, इसको देख लीजिए। ये क्वेश्चन हमको थोड़ा अजीब लगा, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन लगा, मतलब लेवल क्वेश्चन लगा थोड़ा, एनालॉजी क्वेश्चन है, नंबर एनालॉजी क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि फाइव फोर थ्री का जो संबंध ट्रिपल एट से है, तो वही संबंध किस में फॉलो हो रहा है। तो सबसे पहले आपको जानना होगा इसमें क्या क्या सिस्टम फॉलो हो रहा है, आखिर इसमें हो क्या रहा है, इसमें क्या किया गया भाई साहब। ये क्वेश्चन मैंने जब किया था, मैंने देखा, मैंने भी पहली बार नहीं कर पाया था। तो इसमें क्या हुआ है आपका, इसमें आपका हुआ है कि फाइव फोर थ्री को, तो फोर को तो ऐसे लिख दिया यहाँ पे, और थ्री को ला के यहाँ लिख दिया, और फाइव को यहाँ लिख दिया, और फिर इन दोनों को जोड़ दिया, पाँच तीन आठ चार चार आठ पाँच तीन आठ। तो इसी मतलब अल्फा, इसी क्या कहते हैं जो संख्या, इसको एक बार यहाँ चार लिखा सेम ऐसे, और, और व्युत्क्रम में क्या कर दिया, पाँच यहाँ लिख दिया, तीन यहाँ जोड़ दिया, तो ट्रिपल एट आ गया। तो सेम यही पैटर्न किसमें फॉलो हो रहा है आपको ये बताना है। अब देखिए पहला ऑप्शन ले लीजिए एक दो तीन, और यहाँ को दो लिख दीजिए, और यहाँ को तीन लिख दीजिए, यहाँ को आप एक लिख दीजिए, जोड़ दीजिए तीन एक चार दो दो चार तीन एक चार, तो चार सौ चौवालीस के आ रहा है, नहीं आ रहा, तीन ऑप्शन नहीं होगा। फिर अगला ऑप्शन क्या आपका है, अगला ऑप्शन आपका है नौ सौ अट्ठारह, नौ सौ अट्ठारह ले लीजिए, इसको एक लिख दीजिए, इसको आठ लिख दीजिए, इसको नौ लिख दीजिए, तो जोड़िए नौ आठ सत्रह, एक एक दो, नौ आठ सत्तर, तो ये भी नहीं है, एक सौ बारह आ रहा है, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर चार लेके देखिए एक बार, ऑप्शन नंबर जब चार चार लेंगे, ऑप्शन नंबर चार जब भैया आप लेंगे तो वहाँ आप क्या देखेंगे कि देखो वहाँ छः सौ क्या है, चौबीस है, तो यहाँ दो का हो जाएगा दो, चार यहाँ लिख दो और छः अपना यहाँ लिख दो। अब देखो छः चार दस हो गया। अब देखो छः चार दस होगा, जीरो हासिल एक, दो दो चार एक पाँच, तो दस पचास देखो आ रहा नहीं आ रहा, बिल्कुल आ रहा है यहाँ पे छः सौ चौबीस पचास। तो यही पैटर्न जो फॉलो हो रहा है ऑप्शन नंबर चार में फॉलो हो रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। तो अब देखो ऐसे क्वेश्चनों को आप लोग जहाँ भी प्रैक्टिस कर रहे हो उसको नोट्स बना करके लिख लीजिए कि हाँ भाई एग्जाम से पहले इस क्वेश्चन को देखे जाएंगे, इस पैटर्न को देख कर जाएंगे। अब आपको ये पैटर्न याद रखना है। अब जितना तरीके से पैटर्न क्वेश्चन को सोच पाओगे उतनी REASONING आपकी और स्ट्रांग होगी। बस आपको पैटर्न समझना है, हल करता नहीं बनना है। देखो मैं यहाँ पे सवाल कर रहा हूँ, मैं कोई हल करता नहीं हूँ, मैं हल करा दूँ, हल तो आप लोग भी कर लोगे, बस जानना क्या है आपको कि किस तरीके से हल करना होता है और कौन कौन से पैटर्न आपके फॉलो करते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन रैंकिंग क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूँ आपको ये बेहतर समझ में आता होगा। रैंकिंग, रैंकिंग में कुछ नहीं है। कह रहा है कि मीना चौवालीस लड़कियों की एक पंक्ति में दाएं छोर से अट्ठारहवें स्थान पर बाएं छोर से उसकी स्थिति क्या होगी। बस अब देखो लेफ्ट से निकालना है बाएं छोर से, तो टोटल दे रखा है, तो क्या करेंगे, टोटल माइनस लेफ्ट या राइट और प्लस आपको उसमें एक जोड़ देंगे। ठोक देखो चौवालीस में से अठारह घटा दो, कितना चौदह में से आठ गई छः, तीन में से एक छब्बीस आ गया, प्लस एक जोड़ दो कितना होगा सत्ताईस हो जाएगा। आगे नहीं आ गया, ऑप्शन नंबर बी आप हो गया। अगर टोटल पूछा होता तो क्या करते हैं, लेफ्ट प्लस राइट माइनस एक कर देते हैं। अगर वो लेफ्ट से पूछा है या राइट से पूछा है तो टोटल माइनस लेफ्ट या राइट घटा करके प्लस एक इसमें जोड़ देते हैं। बस सिंपल सा क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन एनालॉजी का क्वेश्चन है, ये भी आपका आसान क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें देखो सारे फार्मूले जैसे कार, यहाँ पे जूल क्या है, कार का मात्रा का आपका जूल है, सेल्सियस हो गया, फ़ारेनहाइट हो गया, केल्विन, ये सब तो आ गया ताप के हैं, मतलब तापमान को बताते हैं सब सेल्सियस में, फ़ारेनहाइट में। लेकिन जूल क्या है, एक अलग कार का मात्रा है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पे अलग है, तो ए इसका हो जाएगा आपका राइट आंसर जो आपका ए हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है आपका क्या कहते हैं, कोडिंग डिकोडिंग का कह लो या इसको श्रृंखला का कह लो, कुछ भी कह सकते हो आप, जो भी आपको मन में आए। बस हमको क्वेश्चन को देख के समझ लेना है कि इसमें क्या करना है। जैसे कि चार के साथ ई दे रखा है, फिर आठ दे रखा है, फिर आई, फिर तेरह, फिर नौ। बस हमको क्या करना है, कुछ नहीं, पहले नंबर को देख लो क्या हो रहा है नंबरों में। चार से आठ हो रहा है, आठ से तेरह हो रहा है, तेरह से आपका उन्नीस हो रहा है, तो चार चार आठ और आठ पाँच तेरह, तेरह छः उन्नीस, मतलब पहले चार ऐड हुआ, फिर पाँच ऐड हुआ, फिर छः ऐड हुआ। क्या देखो अब इसमें सात जोड़ो तो कितना हो जाएगा, नौ सात सोलह, एक एक दो छब्बीस। क्या छब्बीस आ रहा है ऑप्शन में? हाँ भाई छब्बीस तो आ रहा है, तीन जगह आ रहा है, तो इसको काट दो, इन तीनों में से होगा। अब अल्फ़ाबेट वाला देख लो, ई हो रहा है, ई के बाद आई हो रहा है, फिर एन हो रहा है, फिर आपका टी हो रहा है। ए को क्या कहते हो, फाइव कहते हो, आई क्या कहते हो, नाइन कहते हो, एन को क्या कहते हो, चौदह कहते हो, टी क्या कहते हो, ट्वेंटी कहते हो। तो इसमें क्या हो रहा है, पाँच से चार हो रहा है और नौ पाँच चौदह हो रहा है और चौदह छः बीस हो रहा है। इसमें भी प्लस चार प्लस फाइव प्लस सिक्स इसमें भी ऐड हो रहा है, तो प्लस सात इसमें जोड़ोगे कितना हो जाएगा आपका, बीस में सत्ताईस हो जाएगा। सत्ताईस को हम लोग क्या कहते हैं, सत्ताईस को हम लोग ए कहते हैं। तो छब्बीस ए कहीं पे आ रहा है, यहाँ से अल्फ़ा वर्णमाला मतलब अक्षरों में अंकों में छब्बीस आ रहा है और अल्फ़ाबेट में सत्ताईस आ रहा है। सत्ताईस को हम लोग ए भी कहते हैं, सत्ताईस को हम लोग ए भी कहते हैं, ठीक है। तो छब्बीस ए कहाँ पे आ रहा है, देखो छब्बीस से ऑप्शन नंबर दो में आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर दो आपका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा।
अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखो ब्लड रिलेशन क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब ब्लड रिलेशन देखो आप लोग, देखो कह रहा है क्वेश्चन में, अपराजिता ने कहा अर्णव मेरे नाना की इकलौती बेटी का इकलौता पोता है, अर्णव अपराजिता से क्या किस प्रकार संबंधित है। सबसे देखो एक है आपके इसमें दो पात्र हैं, एक है आपके अपराजिता, एक का क्या नाम है, अपराजिता है, ये आपकी अपराजिता है, ठीक है। अपराजिता ने कहा किससे, अर्णव से। अभी अर्णव का नहीं पता कि अर्णव जनरेशन एक ऊपर है कि एक नीचे, हमको इसके बारे में कुछ नहीं, हम मान लेते हैं कि यहाँ पे अर्णव है, यहाँ अपराजिता है। अपराजिता ने कहा कि जो ये अर्णव है मेरे नाना, मतलब अपराजिता के नाना कौन होंगे, अपराजिता की जो माँ होंगी, अब माँ का नाम नहीं पता क्या है, बस भाई ये अपराजिता, अपराजिता की जो माँ होंगी और उनकी माँ के जो पिताजी होंगे, उनकी माँ के जो पिताजी होंगे वही तो अपराजिता के क्या होंगे, नाना होंगे कि नहीं होंगे, वही तो आपके नाना होंगे। जैसे मतलब आपकी मम्मी के जो पिताजी होते हैं उन्हीं को हम लोग नाना कहते हैं, और मम्मी और मम्मी की मम्मी को नानी कहते हैं। तो वही कह रहा है कि अपराजिता ने कहा कि जो अर्णव है वो मेरे नाना, मतलब नाना तक पहले पहुँचो तो नाना तक पहुँचना पड़ेगा। कैसे पहुँचोगे, पहले अपनी अम्मी के पास पहुँचे, माताजी के पास, अब मम्मी के मम्मी के पास, मम्मी के पिताजी के पास पहुँचे, तो एक जनरेशन और ऊपर जाओगे, ठीक है। तो पिताजी यहाँ पे आ गए, तो जो तुम आपकी मम्मी के पिताजी होंगे उन्हीं तो आप लोग नाना कहते हो। सोचो अपने अपने आपके अपने ऊपर सोच लो, आप अपनी नाना के यहाँ जाते हो, मामा के यहाँ जाते हो, अपने मम्मी के भाई को क्या कहते हो, मामा ही कहते हो, ये भी जान लो, कहते हो नहीं कि तो कहते हो। और जो पिताजी, जो मम्मी के पिताजी होते हैं उनको हम नाना कहते हैं, और जो माता उनको नानी कहते हैं। इतना समझ में तो आ गया होगा। अब यहाँ देखो कह रहे हैं कि अपराजिता ने अर्णव से कहा कि मेरे नाना, तो नाना पहुँच गए, मेरे नाना की इकलौती बेटी। अब तुम्हारे नाना की इकलौती बेटी तुम्हारी माँ ही तो होंगी, हाँ भाई बिल्कुल माँ होंगी, उनकी बेटी का इकलौता पोता। अब देखो, अब इनका पोता, अब मतलब तुम्हारा बेटा, तुम्हारा कोई बेटा होगा यहाँ पे, तुम्हारा कोई बेटा होगा तभी तो तुम्हारी माँ का वो पोता लगेगा भाई साहब। तो ये अर्णव भाई साहब जो हैं वही हैं, तुम्हारे बेटे ही हैं ये अर्णव। अर्णव क्या है, आपके बेटे ही हैं। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि अर्णव अपराजिता से किस प्रकार संबंधित है। अर्णव को पूछा है, यहाँ बहुत लोग पिता आंसर दे रहे हैं, पिता आंसर नहीं देना है। किससे पूछा है, अर्णव से पूछा है कि अर्णव अपराजिता का क्या लग रहा है। तो अर्णव अपराजिता क्या लग रहा है, बेटा लगेगा, बेटा। ऑप्शन नंबर दो, पिता मत करो, बिल्कुल गलत बात हो जाएगी पिता करोगे तो, क्योंकि अगर ये पूछा होता कि अपराजिता अर्णव क्या लगता तब पिता कर सकते थे, लेकिन पूछा है कि अर्णव अपराजिता क्या लगता है, तो अर्णव पूछेगा तो अर्णव बेटा लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपका पैटर्न बनता है, मतलब ब्लड रिलेशन जब आए तो अपने ऊपर उसको कोरिलेट करो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप है, ये कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, और चलो ये क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चन नहीं करना होता है। इसमें जैसे कि आपका क्या लिखा है थ्री टू फोर, तो इसके लिए क्या कोड है आर यू राइट। तो इसमें जो कॉमन होता है वो आपको, इसको आपको होमवर्क में आंसर इसका देना है, इसका आंसर आप लोग होमवर्क में दीजिएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, देखो अगला क्वेश्चन में सबसे पहले आपका के आता है। तो जैसे ही कोई अल्फ़ाबेट की कोडिंग है तो उनके नंबर लिख डालो। जैसे कि के लिखा है तो के का पहले ग्यारह होगा, फिर पहला पहला से देख लो, के से देखो एम हो रहा है, मतलब ग्यारह से क्या होगा पहले तेरह होगा, तो तेरह से क्या हो रहा है ओ, ओ पे जाओ, ओ पे जाओगे ओ कितना होगा पंद्रह होगा। पहले पहले पता कर लो, तो ग्यारह दो तेरह और तेरह दो पंद्रह, मतलब प्लस दो हो रहा है, प्लस दो हो रहा है, तो आगे भी प्लस दो आएगा, तो कितना होगा सत्रह। सत्रह क्या होता है क्यू होता है, क्यू कहाँ कहाँ आ रहा है, क्यू यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, इन दोनों, तो इन दोनों ऐसे गैप हट गया। आगे देख लो डी से क्या हो रहा है सात, डी से जी हो रहा है, मतलब डी कितने चार पे आता है, जी कितने सात पे आता है, चार तीन सात, और जे कितने पे आता है आपका दस पे आता है, चार तीन सात तीन दस, मतलब प्लस तीन प्लस तीन ऐड हो रहा है दूसरे वाले अल्फ़ाबेट में। तो ऐसे जे में जब प्लस तीन ऐड करोगे कितना हो जाएगा तेरह हो जाएगा। तेरह कोड क्या होता है एम होता है, तो क्यू के साथ क्या आएगा पहले एम आएगा, तो क्यू के साथ एम कहाँ पे आ रहा है इस वाले ऑप्शन में आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर चार आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग कोडिंग डिकोडिंग बहुत तेज़ी से, बहुत ईजिली से, बहुत अच्छे से कर सकते हो। क्वेश्चन तो हमारे पास हैं बहुत अभी करने पर मेरे पास वक्त नहीं है इस क्वेश्चन को कराने का, ठीक है। मैं कल इसको कराऊंगा और आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी मैं इन क्वेश्चनों को कल कराऊंगा, ठीक है। इन क्वेश्चनों को मैं कल कराऊंगा क्योंकि मेरे पास अभी वक्त नहीं है, मुझे कहीं जाना है। तो thank you so much, thank you so much guys watching for this video. अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और ये DDA JE के लिए ही नहीं, एस एस सी जे ई के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाला है। आप लोग डेली क्लास करिए और मैं डेली क्लास लेने की कोशिश करूँगा, या तो reasoning की या तो फिर मैथ की, जी के जी एस की, क्योंकि आप टेक्निकल अच्छा पढ़ रहे हैं। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, take care, bye bye, love you.